नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको ba 1st year के 2nd semester में आपका जो सब्जेक्ट है geography यानी कि भूगोल, उसके अंदर कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। सो आप इस वीडियो को स्किप किए बिना पूरा देखिएगा ताकि आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में अच्छे से पता चल सके। और जितने भी स्टूडेंट ba 1st year के अंदर है जिनका 2nd semester के एग्जाम होने वाला है, वो लोग कमेंट करके जरूर बताएं कि उनको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए, यानी कि उनको कौन सा क्वेश्चन पेपर चाहिए, उनका नेक्स्ट एग्जाम किस सब्जेक्ट का है। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तीनों तरह के प्रश्नों के बारे में बताऊंगा। सो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और वीडियो के अंत में आपको जो भी क्वेश्चन बताऊंगा उनको नोट करिएगा और उनको याद कर लीजिएगा। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानते हैं। तो यहाँ पे अति लघु उत्तरीय प्रश्न में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, मानव भूगोल का जन्मदाता कौन था। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो मानव भूगोल है, यहाँ पे आपको बताना है कि मानव भूगोल का जन्मदाता कौन था। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, नव निश्चयवाद की विचारधारा किसकी है। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो नव निश्चयवाद की विचारधारा है, यहाँ पे आपको बताना है कि नव निश्चयवाद की विचारधारा किसकी है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, मानवीय भूगोल के उद्देश्य क्या है। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो मानवीय भूगोल है, मानवीय भूगोल के क्या उद्देश्य हैं, यहाँ पे आपको मानवीय भूगोल के उद्देश्य बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, मानव भूगोल में विडाल डी ला ब्लास का योगदान बताइए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो विडाल डी ला ब्लास है, यहाँ पे आपको मानव भूगोल में विडाल डी ला ब्लास का योगदान बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, मानव स्थानांतरण के प्रकार बताइए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो मानव स्थानांतरण है, यहाँ पे आपको मानव स्थानांतरण के प्रकार बताना है कि मानव स्थानांतरण कितने प्रकार का होता है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, लकड़ी काटने के व्यवसाय का विश्व वितरण बताइए। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो लकड़ी काटने का व्यवसाय है उसका विश्व में क्या वितरण है, यहाँ पे आपको लकड़ी काटने के व्यवसाय का विश्व वितरण बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मत्स्य उद्योग की समस्याएं बताइए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो मत्स्य उद्योग की समस्या है, यहाँ पे आपको उन समस्याओं के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, काष्ठ उद्योग का वर्णन कीजिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो काष्ठ उद्योग है, यहाँ पे आपको काष्ठ उद्योग का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, पिग्मी का सामान्य परिचय दीजिए। नौवां क्वेश्चन कह रहा है जो पिग्मी है, यहाँ पे आपको पिग्मी का सामान्य परिचय देना है कि पिग्मी कौन है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, थारू जाति की सामाजिक संरचना के बारे में बताइए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो थारू जाति है, यहाँ पे आपको थारू जाति की सामाजिक संरचना के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, नागा के व्यवसायों का वर्णन कीजिए। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो नागा है, यहाँ पे आपको नागा के व्यवसायों का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, आदिम कृषि की विशेषताएं बताइए।
आदिम कृषि जो होता है, यहाँ पे आपको बारहवें क्वेश्चन में आदिम कृषि की विशेषता बताना है कि आदिम कृषि की क्या विशेषता होती है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, ऋतु प्रवास क्या है। तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है कि ऋतु प्रवास क्या है, यहाँ पे आपको ऋतु प्रवास के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, यानी कि अति लघु प्रश्न का चौदहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, निर्वहन कृषि क्या है। चौदहवां क्वेश्चन कह रहा है कि निर्वहन कृषि क्या है, यहाँ पे आपको निर्वहन कृषि के बारे में बताना है। तो ये टोटल आपके चौदह क्वेश्चन हो गए जो आपसे अति लघु प्रश्न में पूछेंगे। अब आगे हम लोग लघु प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे लघु प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, मानव भूगोल का उद्देश्य बताइए। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो मानव भूगोल है, यहाँ पे आपको मानव भूगोल का उद्देश्य बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, मानव भूगोल की प्रमुख शाखाएं कौन है। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो मानव भूगोल है, यहाँ पे आपको बताना है कि मानव भूगोल की प्रमुख शाखाएं कौन कौन है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, मानव भूगोल का महत्व बताइए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो मानव भूगोल है, यहाँ पे आपको मानव भूगोल का महत्व बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, अमेरिकन भूगोल वक्ताओं में कुमारी सेम्पुल का योगदान बताइए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो कुमारी सेम्पुल है, यहाँ पे आपको अमेरिकन भूगोल वक्ताओं में कुमारी सेम्पुल का योगदान बताना है, यानी कि कुमारी सेम्पुल का क्या योगदान है, यहाँ पे आपको कुमारी सेम्पुल का योगदान बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, रुको और जाओ नियतिवाद का वर्णन कीजिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो रुको और जाओ नियतिवाद है, यहाँ पे आपको रुको और जाओ नियतिवाद का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, शून्य जनसंख्या वृद्धि पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो शून्य जनसंख्या वृद्धि है, यहाँ पे आपको शून्य जनसंख्या वृद्धि पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रवासन के प्रकार बताइए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो प्रवासन है, प्रवासन कितने प्रकार का होता है, यहाँ पे आपको प्रवासन के प्रकार बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, ग्रामीण और नगरीय अधिवास में अंतर कीजिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो ग्रामीण और नगरीय अधिवास है, यहाँ पे आपको ग्रामीण और नगरीय अधिवास में अंतर करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नवा क्वेश्चन दिया हुआ है, सांस्कृतिक परिमंडल की परिभाषा दीजिए। नवा क्वेश्चन कह रहा है जो सांस्कृतिक परिमंडल है, यहाँ पे आपको सांस्कृतिक परिमंडल की परिभाषा देना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भूटिया के निवास क्षेत्र, अर्थतंत्र एवं समाज के विवरण दीजिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो भूटिया के निवास क्षेत्र, अर्थतंत्र और समाज के विवरण है, यहाँ पे आपको उसके समाज के विवरण देना है, अर्थतंत्र के बारे में बताना है और उसके निवास क्षेत्र के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, सांस्कृतिक भूदृश्य की संकल्पना की व्याख्या कीजिए। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो सांस्कृतिक भूदृश्य की संकल्पना है, यहाँ पे आपको सांस्कृतिक भूदृश्य की संकल्पना की व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भील जनजाति की सामाजिक व्यवस्था का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो भील जनजाति है, यहाँ पे आपको भील जनजाति की सामाजिक व्यवस्था के बारे में बताना है, यानी कि जो भील जनजाति है उसका सामाजिक जीवन कैसा है, सामाजिक व्यवस्था कैसा है, यहाँ पे आपको भील जनजाति की सामाजिक व्यवस्था के बारे में बताना है। तो ये आपके टोटल बारह क्वेश्चन हो गए जो आपसे लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। अब आगे हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला दीर्घ उत्तरीय प्रश्न दिया हुआ है, मानव भूगोल की परिभाषा देते हुए उसकी प्रकृति एवं विषय क्षेत्र की विवेचना कीजिए। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो मानव भूगोल है, यहाँ पे आपको सबसे पहले मानव भूगोल की परिभाषा देना है और मानव भूगोल की परिभाषा देते हुए उसकी प्रकृति के बारे में बताना है और उसके विषय क्षेत्र की विवेचना करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, मानव भूगोल में नवनिश्चयवादी अवधारणा की व्याख्या कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो मानव भूगोल में नवनिश्चयवादी अवधारणा है, यहाँ पे आपको मानव भूगोल में नवनिश्चयवादी अवधारणा की व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, विश्व में जनसंख्या के घनत्व एवं वितरण को प्रभावित करने वाले भौगोलिक कारकों की व्याख्या कीजिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में जनसंख्या के घनत्व का जो वितरण है, यहाँ पे आपको विश्व में जनसंख्या के घनत्व एवं उसके वितरण को प्रभावित करने वाले भौगोलिक कारकों की व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, मानव अधिवास से क्या आशय है, मानव अधिवास की उत्पत्ति एवं प्रकारों की व्याख्या कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो मानव अधिवास है, यहाँ पे आपको सबसे पहले मानव अधिवास के बारे में बताना है कि मानव अधिवास क्या होता है, उसके बाद आगे आपको मानव अधिवास की उत्पत्ति और उसके प्रकारों की व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, नगरीय अधिवासों के प्रकारों एवं प्रतिरूपों की विवेचना कीजिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो नगरीय अधिवास है, यहाँ पे आपको सबसे पहले नगरीय अधिवासों के प्रकारों के बारे में बताना है और उसके प्रतिरूपों की विवेचना करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, विश्व में लकड़ी की व्यवसाय के स्वरूप एवं उसकी विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो लकड़ी के व्यवसाय है, यहाँ पे आपको विश्व में लकड़ी के व्यवसाय के स्वरूप के बारे में बताना है और उसकी विशेषताओं की व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मानव विकास के प्रमुख चरण स्पष्ट कीजिए तथा प्रत्येक चरण की संस्कृति की मूल विशेषताएं बतलाइए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो मानव विकास के प्रमुख चरण है, यहाँ पे आपको सबसे पहले मानव विकास के प्रमुख चरण को स्पष्ट करना है, उसके बाद आगे आपको प्रत्येक चरण की संस्कृति की मूल विशेषताएं बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, एस्किमो जाति के गृह प्रदेश की प्राकृतिक दृश्यावली की प्रधान विशेषताओं का विवरण प्रस्तुत करते हुए उनकी आवास की संरचना पर प्रकाश डालिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो एस्किमो जाति है, यहाँ पे आपको सबसे पहले एस्किमो जाति के गृह प्रदेश की प्राकृतिक दृश्यावली के बारे में बताना है, उसके बाद आगे आपको प्रधान विशेषताओं का विवरण प्रस्तुत करना है और उनके आवास की संरचना पर प्रकाश डालना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नवा क्वेश्चन दिया हुआ है, पिग्मी लोगों द्वारा विकसित सांस्कृतिक भूदृश्य की मुख्य विशेषताओं की विवेचना कीजिए। नवा क्वेश्चन कह रहा है जो पिग्मी लोग हैं, यहाँ पे आपको पिग्मी लोगों द्वारा विकसित सांस्कृतिक भूदृश्य की मुख्य विशेषताओं की विवेचना करना है, यानी कि उनके द्वारा विकसित किया गया जो संस्कृति है, जो उनका भूदृश्य है, वो उसकी जो भी विशेषता है उन मुख्य विशेषताओं की विवेचना करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, थारू के निवास क्षेत्र, अर्थव्यवस्था एवं समाज का वर्णन कीजिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो थारू है, यहाँ पे आपको थारू के निवास क्षेत्र के बारे में बताना है, उसके अर्थव्यवस्था के बारे में बताना है और उसके समाज का वर्णन करना है। तो ये टोटल आपके दस क्वेश्चन हो गए जो आपसे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पूछेंगे। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तीनों तरह के प्रश्नों के बारे में बता दिया। आप इन तीनों तरह के प्रश्नों को नोट कर लीजिए और किसी किताब से सीरीज से मिलाकर के याद कर लीजिए। दोस्तों आज इस वीडियो को मैं पे स्किप करता हूँ और मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।